नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चौदह सितंबर, गुरुवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। शाह बोले, हिंदी भाषा ने स्वतंत्रता आंदोलन में देश को एक सूत्र में पिरोया। सागर में ओपन जीप में सभा स्थल पहुँचे पीएम मोदी। विशेष सत्र के लिए भाजपा का सांसदों को हाजिर रहने के निर्देश। आईएएनएस पोलस्ट्रेट ओपिनियन पोल में कांग्रेस को फिर मिल रहा बहुमत। और कोटा में सीएम अचानक ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट की जमीन देखने पहुँचे। और अब खबरें विस्तार से। हिंदी दिवस के अवसर पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा, हिंदी दिवस के मौके पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हिंदी भाषा ने स्वतंत्रता आंदोलन में देश को एक सूत्र में बांधने का अभूतपूर्व काम किया है। इसने अनेक भाषाओं और बोलियों में बंटे देश में एकता की भावना स्थापित की। गृह मंत्री ने कहा, हमारी सभी भारतीय भाषाएँ और बोलियाँ हमारी सांस्कृतिक धरोहर हैं, जिसे हमें एक साथ लेकर चलना है। हिंदी की किसी भी भारतीय भाषा से ना कभी स्पर्धा थी और ना कभी हो सकती है। हमारी सभी भाषाओं को सशक्त करने से ही एक सशक्त राष्ट्र का निर्माण होगा। पीएम मोदी आज मध्य प्रदेश के दौरे पर हैं। उन्होंने सागर के बीना रिफाइनरी में पचास हजार करोड़ के पेट्रोकेमिकल प्लांट की आधारशिला रखी। रिफाइनरी से तीन किलोमीटर दूर हड़कलखाती गाँव में सभा को संबोधित किया। सभा स्थल से ही मोदी ने 1800 करोड़ के इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स का वर्चुअली शिलान्यास किया। इनमें नर्मदापुरम के ऊर्जा एवं नवकरणीय ऊर्जा उत्पादन प्रक्षेत्र, आईटी पार्क तीन और चार Indore, mega industrial park Ratlam, छह इंडस्ट्रियल पार्क शामिल हैं। प्रधानमंत्री का मध्य प्रदेश में छह महीने में ये छठा दौरा है। संसद के विशेष सत्र के लिए भाजपा ने अपने लोकसभा सांसदों को उपस्थित रहने के निर्देश दिए हैं। तीन लाइन की व्हिप जारी करते हुए सरकार ने सांसदों से कहा कि सदन में कुछ अति महत्वपूर्ण विधायी कार्य पर चर्चा और उन्हें पारित कराने के लिए उन्हें उपस्थित रहना है। चर्चा है, सरकार इस विशेष सत्र में पोस्ट ऑफिस बिल और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति वाले संशोधन बिल पेश करने वाली है। कुल चार बिल पेश किए जाएँगे, जिनमें चुनाव आयोग वाला विधेयक सबसे अहम है। इस संशोधन विधेयक के जरिए सरकार चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से सुप्रीम कोर्ट का दखल खत्म करना चाहती है। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में चंद दिन बचे हैं। कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियाँ चुनावी जंग जीतने के दावे कर रही है। इसी बीच सामने आई आईएएनएस पोल स्टेट ओपिनियन पोल 2023 ने कांग्रेस की उम्मीदों को पंख लगा दिए हैं। पोल के अनुसार इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव में गहलोत सरकार रिपीट हो सकती है। ओपिनियन पोल की माने तो कांग्रेस को इस चुनाव में सत्तानवे से 105 सीटें मिल सकती है और राजस्थान में पार्टी अपनी सत्ता बरकरार रख सकती है। कोटा प्रवास के दौरान गुरुवार सुबह मुख्यमंत्री ashok gehlot अचानक शंभूपुरा पहुँचे और यहां ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट की प्रस्तावित जमीन देखी और इसकी प्रगति के बारे में जानकारी ली। मुख्यमंत्री के दौरे के बाद ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट को लेकर बड़ा फैसला होने की संभावनाएँ जताई जा रही है। दौरान नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल के अलावा जिला कलेक्टर ओपी बुनकर और यूआईटी के ओएसडी आरडी मीणा सहित तमाम अधिकारी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री बुधवार को पत्रकार वार्ता में कहा कि एयरपोर्ट को लेकर हमने निःशुल्क जमीन देने का जो कमिटमेंट किया था वो पूरा कर दिया है। अब केंद्र सरकार को एयरपोर्ट बनाने के लिए आवश्यक कदम उठाने चाहिए। राजस्थान सरकार ने प्रदेश में सत्रह नवगठित जिलों में जिला शिक्षा अधिकारी माध्यमिक व प्रारंभिक के कार्यालय खोलने की स्वीकृति जारी कर दी है। इसके लिए 408 पद स्वीकृत किए गए हैं। साथ ही कार्यालयों के किराए और अन्य खर्चे के लिए 27 लाख रुपए मंजूर किए गए हैं। ये कार्यालय शाहपुरा, अनूपगढ़, ब्यावर, बालोतरा, ब्यावर, डीग, डीडवाना, कुचामन, दुदू, गंगापुर सिटी और केकड़ी, कोटपुतली, बहरोड, खैरथल, नीम का थाना, फलौदी, सलूम्बर, सांचौर, जयपुर ग्रामीण व जोधपुर ग्रामीण क्षेत्रों में खोले जाएंगे। प्रदेश के सभी जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालयों में जिला शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक व माध्यमिक के कुल चौंतीस पद स्वीकृत हुए हैं। जयपुर वायुसेना की ओर से जयपुर के जलमहल पर एयर शो सूर्य किरण के तहत 15 से 17 सितंबर तक अदम्य साहस और हैरत अंगेज कलाबाजियों का प्रदर्शन किया जाएगा। मानसागर झील की पाल पर दोपहर साढ़े तीन से साढ़े चार बजे तक आयोजित होने वाले इस कार्यक्रम में वायुसेना की सूर्य किरण एरोबेटिक टीम अपने अदम्य साहस और दक्षता का प्रदर्शन करेगी। जिला कलेक्टर प्रकाश राज पुरोहित ने सूर्य किरण के सफल आयोजन के लिए संबंधित विभागों के अधिकारियों की जिम्मेदारियां सौंपी है। सनातन धर्म को लेकर डीएमके समेत कुछ दलों के नेताओं की ओर से की गई बयानबाजी पर पीएम मोदी ने पहली बार अपनी प्रतिक्रिया दी है। पीएम मोदी ने इंडिया गठबंधन पर आरोप लगाया कि उन्होंने मुंबई की बैठक में सनातन को खत्म करने का संकल्प लिया। वे सनातन को खत्म करके दोबारा भारत को गुलामी के दौर में ले जाना चाहते हैं। मध्य प्रदेश के बीना में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखने के बाद पीएम मोदी ने जहां एक तरफ जी ट्वेंटी सम्मेलन के सफल आयोजन का जिक्र किया तो दूसरी तरफ विपक्ष पर जोरदार प्रहार किया। पीएम ने कहा, एक तरफ आज का भारत दुनिया को जोड़ने का सामर्थ्य दिखा रहा है, वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे दल भी हैं जो देश को, समाज को विभाजित करने में जुटे हैं। सरकारी नौकरी पाने के लिए फर्जी अंक तालिका लगाने के मामले में नागौर की कोतवाली थाना पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने बताया कि आरोपी ने ग्रामीण डाक सेवक भर्ती के लिए दसवीं की फर्जी अंक तालिका बनवाकर लगा दी, जिसकी जांच जब विभाग में की गई तो आरोपी की दसवीं की अंक तालिका पूरी तरह से फर्जी निकली। जेट एयरवेज के संस्थापक नरेश गोयल को पीएमएलए कोर्ट ने 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। आज उनकी ईडी हिरासत खत्म होने के बाद उन्हें मुंबई में विशेष पीएमएलए कोर्ट में पेश किया गया था। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में 1 सितंबर को मुंबई ऑफिस में पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार किया था। उन पर 538 करोड़ रुपए के घोटाले का आरोप है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ आज अजमेर जिले के दौरे पर हैं। उपराष्ट्रपति सुरसुरा, सलेमाबाद और किशनगढ़ के दौरे पर रहेंगे। वे सुरसुरा में लोक देवता वीर तेजाजी मंदिर में दर्शन करेंगे। इसके बाद सलेमाबाद में निम्बार्क पीठ के भी दर्शन करेंगे। किशनगढ़ में मार्बल एसोसिएशन के कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। कल दोपहर साढ़े तीन बजे उनका हेलीकॉप्टर सुरसुरा हेलीपैड पर उतरेगा। इसके बाद शाम चार बजे सड़क मार्ग से रवाना होकर निम्बार्क पीठ पहुंचेंगे।
राजस्थान भाजपा की ओर से निकाली जा रही भाजपा परिवर्तन संकल्प यात्रा शाहपुरा विधानसभा क्षेत्र में 16 सितंबर को प्रवेश करेगी। इस यात्रा का सुबह 11 बजे धवली बस स्टैंड पर पूर्व विधानसभा उपाध्यक्ष राव राजेंद्र सिंह के नेतृत्व में खेजरोली भाजपा मंडल के कार्यकर्ता पदाधिकारी स्वागत करेंगे। इसके बाद यात्रा राडावास और अमरसर चौकी का बड़ पर अमरसर मंडल के कार्यकर्ता स्वागत करेंगे। दोपहर एक बजे त्रिवेणी धाम यात्रा पहुंचेगी, जहां शाहपुरा देहात मंडल के कार्यकर्ता स्वागत करेंगे। दोपहर दो बजे शाहपुरा मंडी तिराहे के सामने आम सभा होगी। डीडवाना के राजकीय बांगड़ कॉलेज में 19 सितंबर तक रिक्त सीटों के लिए ऑनलाइन आवेदन किए जा सकेंगे। प्राचार्य डॉक्टर मनीषा गोदारा और पीजी नोडल अधिकारी डॉक्टर के के मिश्रा ने बताया कि पीजी प्रीवियस कक्षाओं में हिंदी में अनुसूचित जनजाति, लोक प्रशासन में विशेष पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, पिछड़ा वर्ग एवं अनुसूचित जनजाति, लेखन व्यावसायिक सांख्यिकी में सभी श्रेणी, राजनीति विज्ञान में आर्थिक कमजोर वर्ग एवं अनुसूचित जनजाति, गणित में आर्थिक कमजोर वर्ग एवं विशेष पिछड़ा वर्ग, भौतिक शास्त्र में अनुसूचित जनजाति आदि के लिए रिक्त सीटों पर 19 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन किए जा सकेंगे। गणेश चतुर्थी को लेकर शहर सहित ग्रामीण क्षेत्रों में काफी उत्साह देखा जा रहा है। ऐसे में इस बार हालात सुधरने के बाद लोकल के साथ साथ बाहर से भी बड़ी संख्या में गणेश प्रतिमा बिकने के लिए बाजार में पहुंची है। इन प्रतिमाओं में ज्यादातर इस बार कच्ची मिट्टी से तैयार की गई प्रतिमा आई, जिसकी काफी डिमांड है, लेकिन हैंडमेड होने के कारण इनकी कीमत पीओपी से तैयार की गई मूर्तियों से डबल रेट में है। कस्टमर कीमत सुनकर मिट्टी की प्रतिमा को कम खरीद रहे हैं। सवाई माधोपुर जिले में रणथंभौर टाइगर रिजर्व में बाघिन टी उन्यासी के दो शावकों की मौत हो गई थी। बाघिन टी उन्यासी का भी पता नहीं लग सका है। इन सबके बीच राहत की खबर है, बाघिन का तीसरा शावक पूरी तरह से स्वस्थ है। वन विभाग को एक सप्ताह पहले बाघिन का तीसरा शावक कमजोर हालत में मिला था। वेटरनरी डॉक्टर्स की टीम इलाज कर रही थी। लगातार मॉनिटरिंग के बाद अब शावक पूरी तरह से स्वस्थ है। वीडियो में बाघिन टी उन्यासी का शावक खाना खाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।